आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी बिना प्याज लहसुन के shahi paneer recipe. और इसकी ये जो ग्रेवी है ना, बहुत ही सिल्की, स्मूथ और क्रीमी बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने ये टू टेबल स्पून खसखस ली थी और इसे मैंने पानी में भिगो दिया था आधा घंटे के लिए। और देखिए अब ये थोड़ी सी फूल गई है। खसखस को आधा घंटे पहले पानी में भिगोना ज़रूरी होता है ताकि से हम इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर सकें। अगर आप इसे पानी में नहीं भिगोएंगे तो ग्राइंड करने में प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर ये जो खसखस है हम पानी के सहित ही इस मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे हम पहले हल्का सा पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए जो खसखस है इसे हल्का सा पीस लिया है, अभी पूरी तरीके से नहीं पिसी है ये। तो अब मैं इसमें डालूंगी काजू। तो ये मैंने पंद्रह बीस काजू लिए थे, इन्हें भी पंद्रह मिनट पहले पानी में भिगो दिया था और ये काजू भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए हमने ये सारी चीज़ें अच्छे से पीस ली हैं और ये हमारा बहुत ही बढ़िया पेस्ट तैयार हो गया है। तो ये काजू और खसखस के पेस्ट को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब ये मैंने लिए हैं तीन टमाटर, दो हरी मिर्च और तीन से चार इंच का अदरक का टुकड़ा। सारी चीज़ों को रफली कट कर लिया है और इन्हें हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। और साथ में कुछ खड़े मसाले भी हम इसमें डालेंगे जो हमारी पनीर की ग्रेवी को बहुत ही अच्छा टेस्ट देंगे। तो ये दालचीनी के दो टुकड़े लिए हैं छोटे से, ये इसमें डाल देते हैं। और साथ ही ये एक हरी इलायची जा रही है। और अब हम इसमें डाल देंगे आठ दस काली मिर्च और ये इसमें जा रही हैं पाँच छः लौंग। बस अब आपको जार का ढक्कन बंद कर देना है और सारी चीज़ों को पीस कर तैयार कर लेना है। इसका पेस्ट बना लें। ये मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। ये देखिए टमाटर और सारे खड़े मसाले वगैरह पिस के तैयार हो चुके हैं। अब चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो यहाँ गैस पर मैंने एक पैन रखा है और इसमें मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। आप चाहें तो बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेंगे और गैस का फ्लेम आप मीडियम रखेंगे। और अब ये मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर और पनीर को इस तरह थोड़े बड़े बड़े पीसेस में कट किया है और ये पनीर मैंने इसमें डाल दिया है। अब पनीर को हमें इस तरह फ्राई कर लेना है। इसे अलट पलट कर दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इसका जो कलर है हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरीके से अलटते पलटते रहना है आपको पनीर को। अगर आप चाहें तो बिना फ्राई के भी पनीर को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस तरह जब आप ये सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनेगी। अब यहाँ पर ये जो पनीर है हमारा फ्राई हो चुका है। बस दो मिनट तक इसे फ्राई किया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करें और ये जो पनीर है इसे आप अलग बर्तन में निकाल लें। और अब मैंने फिर से पैन रखा है गैस पर और इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल। आप चाहें तो घी या बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल डाल दें, ऑयल को गर्म होने दें। और अब इसमें डाल दें आधा चम्मच जीरा। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। एक तेज़ पत्ता और एक बड़ी काली इलायची डाल दी है इसमें।
और अब ये इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच हींग। ये खड़े मसालों को इस तरीके से आप भून लें। अगर आप त्योहारों पर बिना लहसुन प्याज के सब्जी बनाना चाहते हैं तो इस तरह ये सब्जी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थ्री फोर्थ स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर अच्छा आता है, ये ज़्यादा तीखा नहीं होता। आधा चम्मच जा रहा है हल्दी पाउडर। अब गैस का फ्लेम लो करें और फटाफट से इन्हें हल्का सा भून लें। और बस अब आपको फटाफट से इसमें जो आपने टमाटर वाली प्यूरे तैयार की है वो इसमें डाल देनी है, क्योंकि ये जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है बहुत ही जल्दी जलने लगता है, तो बहुत ज़्यादा देर तक इसे ना भूनें। अब ये हमने टमाटर वाली प्यूरे इसमें डाल दी है और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब आपको इसी तरह लगातार चलाते हुए इसे थोड़ी देर तक पकाना है। और ये देखिए ये जो प्यूरे है ये अच्छे तरीके से पक चुकी है, इसमें उबाल आने लगा है। तो बस इस स्टेज पर हम इसमें कुछ खास मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल देती हूँ नमक, क्योंकि हमने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला है। तो इसमें तीन चौथाई चम्मच नमक डाल दिया है मैंने। तीन चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें जा रहा है ज़ीरा पाउडर। इन्हें मिक्स कर देंगे। देखिए आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर इसलिए नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने टमाटर को पीसते समय उसमें काली मिर्च और हरी मिर्च डाली थी और मुझे इसे ज़्यादा तीखा नहीं बनाना है। अब इसे मैं कवर कर देती हूँ और कवर कर कर हम इसे पाँच सात मिनट के लिए पकने देते हैं। और अब ये देखिए पाँच सात मिनट बाद ये देखिए ग्रेवी से ऑयल सेपरेट होने लगा है। बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा ये मसाला भुन के तैयार हो गया है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। जब आप इस तरीके से पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे ना, सच मानिए इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे। अब इसे एक बार अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और बस इस स्टेज पर अब आपको इसमें डालना है खसखस और काजू का पेस्ट जो आपने तैयार किया था, ये इसमें डाल दें और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लें। इससे आपकी जो सब्ज़ी है बहुत ही ज़्यादा क्रीमी, सिल्की और बहुत ही ज़्यादा रिच बनेगी। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए क्या मज़ेदार ग्रेवी बनी है ना, बहुत ही बढ़िया। बहुत ही अच्छे से आपको इसे मिक्स कर लेना है। और अभी ये जो हमारी ग्रेवी है बहुत थिक है, तो इसमें हम अभी थोड़ा पानी भी ऐड करेंगे। ये देखिए इसमें अच्छी तरीके से अब उबाल आ चुका है। तो इस स्टेज पर आप इसमें अब थोड़ा सा पानी डाल दें। ये जो shahi paneer है इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया जाता है, तो यहाँ पर मैं इसमें लगभग एक कप के करीब पानी डाल रही हूँ। तो पानी डाल दिया है, अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ग्रेवी की जो थिकनेस है अपने अनुसार थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाऊंगी। अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब हम इसे कवर कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो इसे कवर कर देते हैं और इसमें अच्छा सा उबाल आने देते हैं। और ये देखिए अब इसमें बहुत ही अच्छा सा उबाल आ चुका है। जो हमारी ग्रेवी है बहुत ही बढ़िया तैयार हो चुकी है। एक बार अच्छी तरह फिर से चला दें इसे।
कलर देखिए बहुत ही शानदार आया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर जो हमने फ्राई किए थे, ये पनीर डाल दें इसमें। अच्छी तरीके से हम इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमने लहसुन प्याज वगैरह कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है और जो हमारी shahi paneer है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनी है। बस आपको इसमें खसखस और काजू का पेस्ट डालना है और फिर देखिएगा आपकी ये जो सब्ज़ी है ना एकदम हलवाई जैसी बनके तैयार होगी। आपको कोई कह ही नहीं सकता कि आपने इसे बिना प्याज लहसुन के बनाया है, क्योंकि इसकी जो ग्रेवी है एकदम रिच, क्रीमी और स्मूथ है। तो यहाँ पर अब इसे कवर कर दें और चार पाँच मिनट के लिए फिर से कुक होने दें। और अब मैंने इसे ओपन किया है और देखिए इसके सरफेस पर ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो अब आपको लास्ट में इसमें एक चम्मच चीनी या शहद डाल देना है और ये इसमें जा रही है आधा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी और साथ ही इसमें जा रहा है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है गरम मसाला और एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे घी। अब आपको ये सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स कर देनी है। paneer ki sabji में आप लास्ट में एक चम्मच चीनी या शहद ज़रूर डालना और फिर देखना इसका टेस्ट कितना अच्छा आता है। और लास्ट में आपको एक चम्मच घी भी ज़रूर डालना है। और अब ये आपकी जो shahi paneer है अच्छी तरीके से बनके तैयार हो गई है। सुपर टेस्टी डिलीशियस shahi paneer हो चुकी है बनकर तैयार। तो फिर देर किस बात की, गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप इस shahi paneer को पूरी, पराठे, चपाती, नान, राइस किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया shahi paneer बनके तैयार हुई है। जैसे ही shahi paneer आप होटल रेस्टोरेंट में जाकर ऑर्डर करते हैं सेम वैसी ही ये बनी है। ये देखिए है ना बहुत ही रिच। तो आप भी अपने घर पर इसी तरह इन नवरात्रों में बिना लहसुन प्याज के ये shahi paneer बनाइए और एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे।